हेलो प्यारे बच्चों, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel maths by Maninder Dhull में। आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात कीजिए। जो हमें द्विघात समीकरण दिए गए हैं इनके हमें मूल ज्ञात करने हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि मूल क्या होते हैं हमारे पास, ठीक है ना। मूल मतलब रूट्स। मूल हमारे पास वो वैल्यूज़ होती हैं जो इस समीकरण को पूरा पूरा शांत करती हैं। जैसे x के वो वो मान कि जो मैं x की जगह पर रखने पर मेरे पास आंसर जीरो आ जाए, उनको हम क्या कहते हैं, मूल कहते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो अब हम देखिए गुणनखंड विधि को समझते हैं। गुणनखंड विधि होती क्या है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है। यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, एक, और x का गुणांक क्या है, माइनस तीन, और अचर पद क्या है हमारे पास, दस, माइनस के दस। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन, एक्स का कोफिशिएंट माइनस तीन, और कांस्टेंट टर्म जिसको हम कहते हैं वो क्या है, माइनस दस है। अब देखिए हमारे पास सबसे पहले हम करते हैं माइ एक की गुणा करते हैं माइनस दस के साथ, ठीक है ना। तो क्या आएगा हमारे पास, माइनस का दस आ जाएगा, एक एक्स स्क्वायर का गुणांक और एचर पद की गुणा करते हैं और माइनस का दस, तो गुणा करने पर मेरे पास माइनस का दस आ जाना चाहिए, और योग करने पर, ये क्या था, गुणा करने पर, ठीक है ना, और योग करने पर या फिर घटाने पर, मतलब जोड़ने पर या फिर घटाने पर हमारे पास जो x का कोफिशिएंट है, x का कोफिशिएंट क्या है, माइनस के तीन, तो ये आ जाना चाहिए। अब हम दस के क्या करते हैं, गुणनखंड करते हैं, दो पे भाग करते हैं तो पाँच आ जाता है, पाँच पे भाग करते हैं तो एक आ जाता है। इस प्रकार से हमें हमारा जो लक्ष्य है वो एक बार तो माइनस का तीन है और गुणा करने पर माइनस का दस आ जाना चाहिए। हम पहले इनके साइन को छोड़ देते हैं, निशानों को छोड़ देते हैं और तीन और दस को देखते हैं कि किस प्रकार से आ सकते हैं। देखो गुणा करने पर तो दस आ ही रहा है, अब पाँच में से दो घटाऊं तो मेरे पास तीन भी आ जाएगा, लेकिन हमें बड़े वाला क्या चाहिए, देखिए पाँच में से दो घटाने पर हमारे पास कितना आता है, तीन, लेकिन बच्चों हमें क्या चाहिए, माइनस का तीन चाहिए, तो माइनस वाले को बड़ा करेंगे और छोटे वाले को प्लस करेंगे, तो दोनों की जो जोड़ने पर क्या आएगा हमारे पास, तीन आएगा। और दोनों की गुणा करने पर माइनस पाँच की और दो की गुणा करने पर मेरे पास क्या आता है, माइनस का दस आता है। इस प्रकार से ये दोनों कंडीशनों को सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम इनको यहाँ पर लिख देते हैं एक्स स्क्वेयर माइनस के पाँच एक्स और प्लस के दो एक्स माइनस दस बराबर जीरो के आ जाता है। ठीक है, तो अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है हमारे पास, एक्स कॉमन आ रहा है, तो एक्स को कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पर बचता है एक्स माइनस पाँच प्लस में यहाँ पर दो कॉमन ले लेते हैं, एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो के। ये दोनों वैल्यूज आपके पास बराबर आने ज़रूरी हैं। अब इन दोनों में से एक्स माइनस पाँच को क्या कर लेते हैं, कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पर क्या बचता है एक्स, यहाँ पर क्या बचता है प्लस के दो बराबर जीरो के। अब दो संख्याओं की गुणा हमारे पास जीरो के बराबर है, इसका मतलब या तो पहले वाला जीरो होगा या फिर दूसरे वाले की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। अब यहाँ पर x की वैल्यू क्या आ जाती है प्लस के पाँच और यहाँ पर x की वैल्यू क्या आ जाती है माइनस के दो। इस प्रकार से प्लस के पाँच और माइनस के दो आपके पास क्या हैं, जीरोज हैं, रूट्स हैं, मूल हैं आपके इस समीकरण के। ठीक है ना। तो इसका इस पार्ट नंबर सेकंड पे चलते हैं। क्या कहता है, दो x square plus x minus का छः बराबर जीरो के हमें इसके क्या करने हैं, गुणनखंड करने हैं। तो बच्चों सबसे पहले वही बात हम देखते हैं कि किसकी गुणा करने पर, देखो गुणा, सबसे पहले गुणा को देखते हैं। दो की गुणा करते हैं माइनस छः के साथ, तो गुणा करने पर तो मेरे पास माइनस के बारह आ जाना चाहिए। दो की माइनस छः के साथ गुणा की तो माइनस के बारह, और योग करने पर, योग का मतलब जोड़ करने पर या फिर घटाने पर, ठीक है ना, घटाने पर मेरे पास क्या आ जाना चाहिए, x का कोफिशिएंट, मतलब x का जो गुण, जो x के आगे जो वैल्यूज है यहाँ पर क्या है वन है, तो x तो घटाने पर मेरे पास, जोड़ने या घटाने पर मेरे पास एक आ जाना चाहिए और गुणा करने पर बारह आ जाना चाहिए। तो बारह के गुणनखंड करते हैं पहले, दो पे छः, दो पे तीन और तीन पे एक। देखो बच्चों, यदि दो मेरे पास एक और बारह मन में घूम रहा है तो दो दूनी चार, ठीक है ना, और एक क्या आ रहा है हमारे पास यहाँ पे तीन, ठीक है ना। तो गुणा करने पर तो बारह आ रहा है, लेकिन हमें माइनस का बारह चाहिए तो एक संख्या को माइनस करना पड़ेगा, तो माइनस का तीन कर देता हूँ। तो गुणा करने पर मेरे पास माइनस के बारह और प्लस का चार है और माइनस के तीन है, तो मेरे पास क्या बच जाता है, प्लस का एक बच जाता है। तो यहाँ पर लिखते हैं उनको दो एक्स स्क्वेयर प्लस में चार एक्स माइनस में तीन एक्स माइनस में छः बराबर जीरो के। तो इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है हमारे पास, एक्स कॉमन आ रहा है, दो एक्स, दो एक्स कॉमन आ रहा है, तो यहाँ पर एक्स बचेगा प्लस यहाँ पर दो बचेगा, और यहाँ पर माइनस के तीन कॉमन ले लेते हैं तो एक्स प्लस दो यहाँ से बचेगा बराबर जीरो के आ जाएगा। अब देखिए X प्लस दो यहाँ पर भी है, एक्स प्लस दो यहाँ पर भी है, तो एक्स प्लस दो को कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पर क्या बचेगा, दो एक्स, और यहाँ पर माइनस के तीन बच रहा है बराबर जीरो के। तो या तो x प्लस दो जीरो के बराबर होगा या फिर दो एक्स माइनस तीन जीरो के बराबर होगा। तो अब आप देखिए वैल्यूज किस प्रकार से आएंगी, या तो x की वैल्यू यहाँ से क्या आ रही है, दो माइनस का दो है ना, और यहाँ पर दो एक्स बराबर आ रहा है प्लस के तीन के, तो x की वैल्यू क्या होगी, तीन बटे दो। इस प्रकार से ये आपके पास रूट्स आ गए, ये आपके पास मूल आ गए हैं दोनों। अब हम करते हैं पार्ट नंबर थ्री को। पार्ट नंबर थ्री में क्या कहता है, वर्गमूल दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस पाँच वर्गमूल दो बराबर जीरो के। तो यहाँ पर देखिए गुणा करने पर मेरे पास क्या आ जाना चाहिए, गुणा करने पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, वर्गमूल के दो, ठीक है ना, और कांस्टेंट टर्म क्या है, पाँच वर्गमूल दो। तो वर्गमूल दो के वर्गमूल दो के साथ गुणा पूरा दो, तो पाँच दूनी दस, गुणा करने पर मेरे पास दस आ जाना चाहिए। योग करने पर मतलब जोड़ने पर या फिर घटाने पर मेरे पास क्या आ जाना चाहिए, x का कोएफिशिएंट। x का कोएफिशिएंट क्या है, सात, ठीक है ना। तो अब गुणा करने पर दस आए तो दस के गुणनखंड कर लेते हैं, दो पे भाग करते हैं तो पाँच, पाँच पे भाग करते हैं तो एक। देखो पाँच और दो तो टुकड़े होंगे ही और दोनों को जोड़ेंगे, है ना। तो वर्गमूल दो एक्स स्क्वायर प्लस में पाँच एक्स प्लस में दो एक्स प्लस में पाँच वर्गमूल दो बराबर जीरो के। देखिए पाँच एक्स और दो एक्स दोनों जुड़ करके सात एक्स बन रहे हैं, इसका मतलब हमारा सम ठीक चल रहा है। तो बच्चों इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है, तो यहाँ पर बचेगा वर्गमूल दो एक्स, ठीक है ना, प्लस में पाँच, और यहाँ पर वर्गमूल दो कॉमन आ रहा है दोनों में से, तो यहाँ पर क्या बचेगा, वर्गमूल दो एक्स प्लस में वर्गमूल दो से वर्गमूल दो कट जाएगा तो पूरा पाँच यहाँ पर बच जाएगा बराबर जीरो के। अब दोनों में से वर्गमूल दो एक्स प्लस पाँच कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से बचेगा हमारे पास एक्स और यहाँ से बचेगा वर्गमूल दो बराबर जीरो के। तो या तो वर्गमूल दो एक्स प्लस पाँच जीरो के बराबर होगा या फिर एक्स प्लस वर्गमूल दो बराबर जीरो के होगा, क्योंकि दोनों के गुणा किसके बराबर है, जीरो के। और गुणा जीरो के बराबर कब हो सकती है, तो पहले वाला जीरो या फिर दूसरे वाला हो। अब वर्गमूल दो एक्स बराबर हो जाता है माइनस के पाँच के, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाती है, माइनस पाँच बटे वर्गमूल दो, और यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या हो जाती है, माइनस के वर्गमूल दो, ठीक है ना। तो ये इस प्रकार से ये आपके पास रूट्स आ जाते हैं द्विघात समीकरण के। अब पार्ट नंबर फोर्थ में क्या कहता है, दो x square minus x plus एक बटे आठ किसके बराबर है, जीरो के। तो सबसे पहले हम इसको सोल्व करने के लिए एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम आ जाता है आठ हमारे पास, आठ दूनी सोलह एक्स स्क्वायर माइनस आठ के एक्स के साथ गुणा आठ एक्स प्लस में एक बराबर जीरो के हो जाता है। तो ये आठ इस तरफ भाग में इधर आकर के गुणा में होगा, तो सोलह एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस एक बराबर जीरो के बच जाता है। अब हमारे पास गुणा करने पर क्या आ जाना चाहिए, एक्स स्क्वायर का गुणा की कांस्टेंट टर्म के साथ गुणा करते हैं, तो गुणा करने पर मेरे पास सोलह आ जाना चाहिए। योग करने पर या फिर घटाने पर मेरे पास क्या आ जाना चाहिए, एक्स का कोफिशिएंट मतलब माइनस के आठ, ठीक है ना, कोफिशिएंट का मतलब गुणांक। तो देखिए सोलह के अब हम यहाँ पर टुकड़े कर लेते हैं, फैक्टराइजेशन कर लेते हैं, गुणनखंड कर लेते हैं। दो से भाग करते हैं तो आठ, दो पे चार, दो पे दो आ जाता है। अब देखिए जो सोलह है, हमें हमारे दिमाग में आठ चल रहा है और सोलह चल रहा है, तो आठ कैसे आ सकता है, दो दो चार, ये दो पे भाग करने पर एक और कर लेते हैं, ये दो दो चार, तो चार गुणा चार करने पर देखिए क्या आ जाएगा हमारे पास, सोलह आ जाएगा। लेकिन हमें तो माइनस का आठ चाहिए, यदि मैं दोनों को माइनस कर लेता हूँ तो बस थोड़ा सा आपको इस प्रकार का दिमाग लगाना होगा इन समूह में कि किसको प्लस करना है किसको माइनस करना है। तो आप देखो गुणा करने पर तो मेरे पास सोलह आ गया, और यदि मैं इन दोनों को जोड़ता हूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा, माइनस का आठ आ जाएगा। तो बच्चों माइनस चार और माइनस चार टुकड़े कर लेते हैं, सोलह एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस चार एक्स प्लस एक बराबर जीरो के। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, एक्स, चार एक्स कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से बचेगा चार एक्स माइनस एक, और यहाँ से माइनस एक कॉमन आएगा, चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो के। तो चार एक्स माइनस एक कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पर क्या बचेगा चार एक्स, यहाँ पर क्या बचा माइनस का एक बराबर जीरो के। तो चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो के होगा, या फिर चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो के, तो चार एक्स बराबर एक के, और एक्स की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर एक बटे चार। इसी प्रकार से यहाँ पर भी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक बटे चार आ जाएगी आपके पास। अब करते हैं पार्ट नंबर फिफ्थ को। दस हंड्रेड एक्स स्क्वेयर माइनस बीस एक्स प्लस एक बराबर जीरो के। अब हमें देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक और कांस्टेंट टर्म दोनों के गुणा करते हैं।
तो गुणा करने पर मेरे पास क्या आ जाना चाहिए, सौ आ जाना चाहिए, हंड्रेड आ जाना चाहिए। और योग करने पर या फिर घटाने पर मेरे पास कितना आना चाहिए, माइनस के बीस आ जाना चाहिए। ठीक है, तो हंड्रेड एक्स स्क्वेयर, तो हम इसके टुकड़े करते हैं पहले तो, तो सौ के टुकड़े करते हैं दो पे पचास। वैसे भी आप सोच सकते हो कि दस और दस टुकड़े होंगे इसके, है ना, माइनस के दस और माइनस के दस, गुणा करने पर वही सौ आ जाता है और जोड़ने पर हमारे पास बीस आ जाता है। यदि आप ऐसे गुणनखंड करना चाहते हो तो ऐसे भी आप सोच सकते हो, नहीं तो सीधा दिमाग में आ रहा है तो सीधा लिख दीजिए, माइनस में दस एक्स माइनस में दस एक्स प्लस में एक बराबर जीरो के। देखिए जोड़ते हैं तो माइनस का बीस और गुणा करते हैं तो सौ आ जाता है हमारे पास, हंड्रेड आ जाता है। इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, हंड्रेड कॉमन, टेन कॉमन आ रहा है, टेन एक्स, तो यहाँ से क्या बचेगा, ten x minus one, minus का एक कॉमन यहाँ से ले लेते हैं तो दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो के यहाँ से बचाता है, तो दस एक्स माइनस एक, यहाँ पर भी दस एक्स माइनस एक है, तो दस एक्स माइनस एक को कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पर क्या बचेगा, दस एक्स, यहाँ पर माइनस का एक बराबर जीरो के। दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो के है, या फिर दस एक्स माइनस एक ये भी बराबर जीरो के, तो दस एक्स जो होगा हमारे पास एक के बराबर आ गया है, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, एक बटे दस। इसी प्रकार से यहाँ पर भी एक एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक बटे दस। इस प्रकार से ये आपके पास दोनों मूल आ जाते हैं इस द्विघात समीकरण के। Thanks for watching my video.